Laptop लो या फिर computer लो I think मेरे खियाल से laptop लेना ज्यादा बहतर option होगा laptop को आप कहीं पर ले जा सकते हो नहीं या सायद मेरे खिल से computer ज्यादा बहतर option होगा फिर से confusion well जब या फर्स टाइम अपने कामों के लिए या फिर अपने study के लिए computer खरीदने की सोचते हो तो अक्सर आप confused जाते हो कि आखिर में laptop लेना ज्यादा बहतर होगा या फिर desktop computer लेना ज्यादा बहतर होगा तोनों में से अखिर कौन से लेना हमारे लिए ज्यादा बेटर और परफेक्ट होगा well जानना चाहते हो तो इसके लिए लास तक वीडियो देखते रहो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे हेलो गाईज मेरे नाम है मनोश सरू और हमेशा की तरह टेक्नोलजी गैंशनल में आपका स्वागत है desktop computer या फिर laptop दोनों में से कौन सा खरीदे ये जानने से पहले यहाँ पर आप यरो और laptop के बीच में कुछ important differences पता होनी चीए जिसे जानने के बाद आप खुड decide कर लोगे कि आखिर में दोनों में से कौन सा लेना आपके लिए ज्यादा बैतर होगा जिसमें सबसे पहला आता है cost यानि की price तो जब भी आपको एक नया system खरीदने की सोचते हो तो सबसे पहले आप सोचते हो पैसो के बारे में यानि की price के बारे में और आप हमेसा एक budget set करते हो कि आप इसके ऊपर नहीं जा सकते तो यहाँ पर मैं आपको बता दो जितने भी computer होते हैं वह सस्ते होते हैं laptop के comparison में पर आपको जो budget है वह 30,000 के आसपास है और आपने 30,000 रुपे में laptop खरीदने का सोच लिया है और आपको जो specification मिल रहे है वह आपके लिए इनफ नहीं है उसी के जगे पर आप 30,000 रुपे में computer खरी सकते हैं जहां पर आपको जो performance जो specification है वह laptop के comparison में और बहतर मिलेगी तो य यहां पर आप computer के साथ जा सकते हो next आता है portability वाल यह biggest difference है laptop और computer की बीच में वह यह है कि laptop को आप कहीं पी पी ले जा सकते हो एक जगे से दूसरी जगे easily आपको ज्यादा दिक्कत नहीं हो कि simple सा बैग में डाल सकते और laptop को कहीं पी पी ले जाकी easily इस्तिमाल कर सकते हैं वही इस सारे जो components होते हैं वह इक दूसरी से connected होते हैं यहां पर जिसे एक जगे से दूसरी जगे लिजाना इतना आसान नहीं है तो यहां पर simple सा पंडा है कि अगर आपका जो काम है आप इस purpose के लिए ले रहे हो कि आपको एक जगे से दूसरी जगे जाना होता है मीटिंग जान नहीं करते हो आपका जो भी सारा काम है वह घर से operate होता है घर पर ही आप सारा जो काम है computer या लापटॉप से related वह आप घर पर ही करते हो तो यहां पर definitely desktop आपके लिए काफी बहतर option हो सकता है next आता है screen size well computer में एक फाइदा यह है कि यहां पर आप कितने भी बड़े screen size वाले monitor का इस्तिमाल कर सकते हैं मालेजी यहां पर आपके पाए जो monitor है जो screen size वो आपके लिए इनफ नहीं है आप एक बड़े screen size वाले monitor का इस्तिमाल कर सकते हो तो यहां पर आप easily उस monitor को या फिर कहलो एक बड़े screen monitor को लाखी connect कर सकते हो और उसे अपना monitor बना सकते हो वहीं पर अगर हम बात करें laptop की तो यहां पर laptop का screen होता है वो fix होता है आप सभी लोगों को अच्छी तरह पता ही है तो laptop में जो screen लगा हुआ है उसे निकाल के उसकी जगह पे एक बड़ा screen fit करना यह possible नहीं है आप सभी लोगों को अच्छी तरह पता ही है हाँ वो बाता लगे कि यहां पर आप अलग से projector का इस्तिमाल कर सकते हो external monitor को connect कर सकते हो लिकिन वो बात अलग है तो यहां पर simple सा funda है अमाल नीचे आपको एक बड़ा सा monitor चाहिए जहां पर आप video editing करना चाते हो 4K video editing करना चाते हो और वहां पर आपको बड़े से screen की जरूरत है तो यहां पर simply आप computer के साथ जा सकते हो जहां पर आप बात में कभी भी किसी भी बग जो desktop है जो screen size उसे बड़ा कर सकते हो जो आपको easy रहेगा वहीं पर अगर आप एक fix size एक fix screen से खुश है तो definitely यहां पर आप laptop के साथ जा सकते हैं next आता है upgrading वैल यह सबसे important और सबसे बड़ा difference है computer और laptop के बीच में computer में यहां पर आप अपने हिसाब से customize कर सकते हो किसी भी components को या फिर पार्ट को अगर आप upgrade करना चाते हो तो वह आप easily कर सकते हो वहीं पर अगर हम बात करें laptop की तो यह सब आप laptop में नहीं कर सकते हैं laptop में यहां पर आप RAM FE storage को upgrade कर सकते हो बढ़ा सकते हो लेकिन उसके लिए भी आपको एक expert की जरत पड़ेगी यहां पर simple फंडा है आप को ऐसा system लेना चाहते हो जिसे आप बाद में जाके upgrade करना चाहते हो हम सभी लोग को पता है कि जो system होता है वो एक समय बात slow हो जाता है तो हमें USे upgrade करना पढ़ता है यहां पर आपको पूरा एक नया system नहीं लेना है दुबारा से सेम जो आपके पुराना सिस्टम बढ़ाओ से अपग्रेड करना चाहते हो तो यहाँ पर definitely यह सारी चीज़े आप computer में कर सकते हो जबकि यह सारी चीज़े laptop में आप नहीं कर सकते Next आता है performance Well जब भी आपको एक नया laptop खरीते हो या फिर computer खरीते हो जितने भी गेमर्स होते हैं वह हमेशा computer पर ही gaming करते हैं या फिर जितने भी बड़े बड़े video editing होता है 4K video editing होता है वह हमेशा desktop computer में ही किया जाता है क्योंकि वहाँ पर आपको जो performance है वह टॉप लेवल की मिलती है बहतर मिलती है laptop के comparison में वही पर अगर आपको ऐसा laptop खरीदना चाते हो जिसकी जो performance है वो टॉप लेवल की हो आपको बहुत ही कमाल की performance मिले तो ऐसे जो laptop होते हो वो बहुत ही आपको महंगे मिलेंगे market में desktop के comparison में तो यहाँ पर simple सा fund है कि अगर आपको कोई ऐसा system चाहिए जहां पर आप gaming करना चाते हो आपको performance बहुत ही बहुत ही बहतर मिले अच्छे price में इसके लाब यहाँ पर आपको कोई सिस्थम चाहिए जहां पर आप video rating करना चाते हो एक बड़ा सा screen लगाना चाते हो बड़ा सा monitor लगाना चाते हो या फिर आप अपने हिसाब से किसी भी वक्त अपने सिस्टम को अप्ग्रेड करना चाहते हो तो नो डाउट यहाँ पर आपके लिए एक बहुत बहुत बहुतर आप्शन हो सकता है तो यह थे कुछ important difference laptop और computer के बीच में तो यहाँ पर देखा जाए तो हर मामले में यहाँ पर computer थोड़ा सा आगे जरूर निकल जाता है अब यहाँ पर computer ले या फिर laptop ले वाल यह आपके needs के उपर depend करता है कि आप किस purpose के लिए system करीदना चाहते है यहाँ पर माल लीजिए अगर आपका जो काम है वो ज्यादा तर बाहर होता है या फिर आप एक जगे से दूसरी जगे ट्रैवल करते रहते हैं और यहाँ पर आपको system की जरत पढ़ती है तो नो डॉट यहाँ पर आपकी लिए जो laptop है वो एक बहतर option हो सकता है आप laptop को खरी तो यहाँ पर no doubt आप computer के साथ जा सकते हो तो overall यह आपकी needs के उपर depend करता है I hope अब आप select कर पाएंगे कि आप computer खरीदना चाहिए या फिर laptop खरीदना चाहिए वैसे आप क्या खरीद होगे मुझे नीचे comment करके ज़रू बताना है अभी तक इस वीडियो को लाइक निका तो like कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और होजगता वीडियो शेयर कर देना और मिलता हूं मैं आपको एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए good bye